दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो टीआरएस क्लिप्स हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। आ, जो हमारी एकदम देसी ऑडियंस है, भारत की ऑडियंस है, क्या आपको एज अ डॉक्टर, आपके कितने सालों का एक्सपीरियंस है अब?
अभी तीस साल प्रैक्टिस हो गई मैं cancer सर्जन बनने के बाद तीस साल प्रैक्टिस हो गई है।
तीस साल। ओके, मैं ये भी कहना चाहूँगा ऑडियंस को कि सर एक वर्ल्ड रिनाउंड डॉक्टर है, मतलब दुनिया भर के लोग इनके ऑपरेशंस को स्टडी करते हैं, इनके सर्जरीज को स्टडी करते हैं, तो पहले वो जानो इनकी बातें सुनने से पहले। दूसरी चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, तीस सालों के बाद भारत के मेडिकल नॉलेज के बारे में आपको क्या पता चला है कि जो लोग गांव में बैठे हैं भारत के, जो छोटे शहरों में बैठे हैं, क्या उन्हें cancer के बारे में अच्छे से पता है? और अगर नहीं पता है तो क्या जानना चाहिए उन्हें cancer के बारे में?
एक्चुअली अभी लास्ट पाँच साल के बाद में मेरे को ये थोड़ा सा बदलाव दिख रहा है, क्योंकि मीडिया, यूट्यूब, टीवी, इसके वजह से काफ़ी लोगों को cancer के बारे में जानकारी हो रही है। लेकिन जैसे भी जानकारी हो रही है वो सही जानकारी कभी-कभी नहीं हो रही है कि सबको मालूम है cancer क्या है, लेकिन cancer ठीक हो सकता है कि नहीं हो सकता है, क्योंकि सबको एक ही चीज़ लगता है, cancer हो गया बस दिन गिनने हैं, अ, साल गिनने हैं, महीने गिनने हैं, बस बात ख़त्म। तो cancer ये शब्द मालूम हो गया, लेकिन उसके पीछे की भावना, उसके पीछे के आगे लगने वाली ट्रीटमेंट, वो किस किसकी वजह से होता है, क्या किया तो नहीं होगा, इसके बारे में अभी भी काफ़ी जानकारी देना ज़रूरी है। और ये एक्चुअली इनके भाषा में, मीनिंग इनके स्तर पे जाके देना ज़रूरी है। शहर में रह के हम हमारी अंग्रेज़ी में बोलते रहते हैं, लेकिन क्या होता है कि वो शायद समझता नहीं आगे वाला आदमी, पर ये लेवल पे हम लोग भी जाके नहीं करते, तो थोड़ा गैप तो काफ़ी है कम्युनिकेशन का।
ओके सर, मेरे ख्याल से जितना मैंने cancer के बारे में सीखा है, ये किसी को भी हो सकता है, Keeping modern lifestyles in mind.
हाँ। हाँ,
एक मोलिकुलर बायोलॉजिस्ट आए थे शो पर, उन्होंने कहा कि जो खाना भी हम खाते हैं शहरों में, छोटे शहरों में भी आजकल जो प्रोसेस्ड फूड खाते हैं, जो फास्ट फूड खाते हैं, मतलब बड़े-बड़े चेन्स जो बर्गर पिज्ज़ा बेचते हैं, उसमें भी जो प्रोसेस चीज़ें होती है बहुत सारे, मतलब ये मैं एक बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक को सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, पर आपका खाना एकदम शुद्ध नहीं है आज के ज़माने में, तो लिटरली cancer हर किसी को हो सकता है।
हाँ,
और इसलिए इस सब्जेक्ट के बारे में हर किसी को जानना चाहिए, uh, क्योंकि cancer बहुत जल्दी डिटेक्ट भी हो सकता है, पर अक्सर लोग खुद को डिटेक्ट नहीं कर पाते क्योंकि पता भी नहीं होता कि यार cancer हो चुका है।
बराबर। बराबर।
तो ये समझाइए सर, मतलब uh, जैसे जो लोग मेरे एज के, I am thirty, nineteen ninety three born, मैं देख रहा हूँ कि मेरे आसपास के जो ब्रोज uh, के साथ मैं पला बड़ा हूँ, बहुत सारों के health प्रॉब्लम स्टार्ट हो चुके हैं suddenly out of the blue.
अ, अभी हम लोग सब health कॉन्शियस हो चुके हैं, फिटनेस health पर ध्यान दे रहे हैं, पर लोगों को cancer स्पेसिफिक क्या जानना चाहिए? इवन मेरे एज के लोगों को क्या जानना चाहिए?
एक्चुअली क्या है ना, जब सबसे ज़्यादा चीज़ है, ज़्यादा खाने के बारे में बोलेंगे ना तो सबके मन में थोड़ा सा डर बैठता जाता है। और क्या हो गया कि हर एक आदमी को लगता है कि नया डाइट कुछ फॉलो करे, इंटरनेट में भी काफ़ी डाइट है, तो कोई भी फूड खाएंगे तो थोड़ा तो cancer का उसमें चीज़ रहती है कि जिससे cancer हो सकता है।
जी।
इसका मतलब ये नहीं कि हर फूड में या हर प्रोसेस फूड में cancer होने की संभावना है। कितने लोग खाते पीते हैं उससे होता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि लास्ट दस सालों में ना स्ट्रेस काफ़ी लोगों का बढ़ गया है। मेरे बाजू वाला आदमी के पास मर्सिडीज़ है, मेरे पास अभी भी नहीं है। इसके पास बहुत बड़ा एलजी का स्क्रीन का टीवी है, मेरे पास नहीं है। ये स्ट्रेस अर्बन एरिया में, अपने एरिया में सबसे ज़्यादा है। और जो चीज़ अपने को भगवान ने दिया है उसका काम नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल कि लेडीज़ का क्या होता है कि महिलाओं को काम को जाने के लिए कभी-कभी जो मासिक पाली हर महीने की आती है, वो बोलते हैं आज मेरी मीटिंग है, कुछ भी करो डॉक्टर साहब, दवाइयाँ दो जिससे ये आगे बढ़े, या कम से कम करो, या अगर बच्चा होता है तो ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करेंगे क्योंकि मेरे को आज काम पे जाना है।
हम्म।
ये जो प्रेशर्स है, भगवान ने आपको कोई अवयव दिए हैं कि जिनका सही इस्तेमाल होना चाहिए, वो नहीं हो रहा है। ब्रेस्ट फीडिंग नहीं हो रहा है, मेंसेस टाइम पे नहीं हो रहे हैं, थर्टी फाइव एज के पहले आपको बच्चा नहीं चाहिए क्योंकि बच्चा होएगा तो मेरे करियर का क्या, फिर बच्चा होएगा बाकी। और ये तो फीमेल्स में है, लेकिन मेल्स में भी काफ़ी स्ट्रेसेस है कि, कि सबको दो तीन साल में इतनी तरक्की करनी है क्योंकि बाजू वाला कर रहा है, तो मैं <laughs> पैसे का प्रेशर है, स्टेटस का प्रेशर है।
लड़कों पर पैसों का प्रेशर होता है।
तो लास्ट आठ नौ साल में जिसको किसी ने कभी ज़िंदगी में अच्छा फूड भी खाया है और सब लाइफस्टाइल अच्छा जिया है, उसको भी cancer हो रहा है। तो आज आप दुनिया में कहीं भी जाएंगे तो सबसे नंबर वन जो कारण है वो स्ट्रेस है। और जब तक आप स्ट्रेस नहीं करोगे तो स्ट्रेस का कम करना यानी पावर योगा करना या सुबह बैठ के कुछ पंद्रह मिनट ध्यान करना, ये नहीं होता है कि अपने लाइफ में आप सेटिस्फाइड हो कि नहीं, क्यों नहीं हो सेटिस्फाइड, इसके बारे में खुद को देखना चाहिए कि क्या है, क्यों नहीं हो सेटिस्फाइड। हैप्पीनेस तो छोटी-छोटी चीज़ों में मिल सकता है, लेकिन आजकल लोग हैप्पी रहने का सोचते ही नहीं है।
हम्म।
बिकॉज एवरी डे आज हैप्पी रहेंगे तो कल हैप्पी थे, लेकिन ये नहीं है। तो ये जो है ना, ये स्ट्रेस लेवल कम करना ज़रूरी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
ओके ओके, क्या आप ये मानते हो कि गुस्सा, घमंड, अ, दुख, ग्रजेस, इन सारी चीजों का भी रोल रहता है cancer?
हंड्रेड परसेंट ये स्ट्रेस लेवल बढ़ा रहा है आपके, इतनी स्ट्रेस लेवल बढ़ा रहा है, आपको उसको किसी तरह से उसको नीचा दिखाना है, बढ़ गया स्ट्रेस लेवल। आपको उससे आगे जाना है, बढ़ गया स्ट्रेस लेवल। आपको किसी के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा है, क्यों गुस्सा आ रहा है? कुछ तो वजह होगी, या तो वो अच्छा है या उसने कुछ कुछ किया है। आप संत नहीं बन सकते, बट you know Bhagavad Gita में कहा है, आपका गुस्सा आपका चाहिए, दूसरा आदमी ने गुस्सा किया इसलिए आप गुस्सा नहीं करना चाहिए।
आपका जो क्रोध है उसका कंट्रोल आपके, मैं कब उसके ऊपर चिढ़ूंगा वो मेरी बारी है, not because you are angry. I will become angry when I want to become angry.
जी।
ये जब तक आपके बीच में नहीं आएगा तब तक आप सही नहीं हो। सो ये सब चीज़ें हंड्रेड परसेंट मायने रखती हैं। तो ये स्ट्रेस लेवल बढ़ाती है। स्ट्रेस लेवल बढ़ाना नहीं चाहिए, ये कहना आसान है, लेकिन ये अपने आप को एक बार का ट्रेनिंग देना है। आप हमारी प्रोफेशन को देखो, रोज का तो हमारा स्ट्रेस है ही, रोज आदमी को काट रहे, ऐसा नहीं कि कोई के, और हर एक का क्या लगता है कि ये डॉक्टर अपना भगवान ही है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा, लेकिन आप भगवान का रूप नहीं ले सकते। दस पंद्रह परसेंट तो कॉम्प्लिकेशन किसी के बारे में होना ही है, क्योंकि जैसे जैसे आप फेमस होते जाते हो और और कॉम्प्लिकेटेड केसेस आपके पास आते रहते हैं, तो कॉम्प्लिकेटेड केसेस आएंगे तो उसमें तो होते ही रहता है। अच्छा हुआ, अच्छा बोला, बहुत अच्छा, लेकिन अगर कुछ हो गया और पेशेंट ने कुछ आपके बारे में बता दिया या सही नहीं हुआ, तो ये भी स्ट्रेस है, इसको भी कंट्रोल, बट ये कंट्रोल करना सीखने के लिए दस साल जाना पड़ता है। तो ये तो है, ये सब आपने चीज़ें बोली हैं जो stress level, it finally amounts to stress level. आपका स्ट्रेस लेवल कम करिए, सब ठीक हो जाएगा।
ओके। जब आप ये शब्द यूज करते हो स्ट्रेस, मोस्टली ना हर कोई एग्जाम्स को विजुअलाइज कर रहा होता है, क्योंकि ये हर किसी लाइफ में कॉमन फैक्टर होता है।
हाँ, बराबर। <laughs>
बचपन में एग्जाम के आपको स्ट्रेस फील होता था। मैं ऑडियंस ये कहना चाहता हूँ कि वो फीलिंग याद करिए जो एग्जाम के पहले नर्वसनेस फील होता था, वो याद करिए कैसा फील होता था।
बराबर है।
ठीक है, जब आप एक स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में जाते हो, जब लफड़े होते हैं ना लाइफ में, आपके बॉडी में एक हार्मोन होती है कॉर्टिसोल, करेक्ट मी if I उसे कहते हैं स्ट्रेस हार्मोन।
हम्म, बराबर,
जो स्ट्रेस आपको फील हो रहा है, एक्चुअली आपके खून में कॉर्टिसोल बढ़ रहा है। अगर आप जिंदगी भर स्ट्रेस करते जाओगे तो बेस लाइन कॉर्टिसोल बढ़ता है। मतलब आम समय पर आपका कॉर्टिसोल लेवल ज्यादा ही रहता है एक आ, आम इंसान से अगर आप कंपेयर करोगे तो।
ज़्यादा ही रहता है,
तो जो लोग बहुत ज्यादा नर्वस होते हैं ना, ऐसे झट से मूव करने लगते हैं, ज्यादा एंग्शियस होते हैं, एंग्जाइटी जिनको ज्यादा होती है, उनका बेस लाइन कॉर्टिसोल ज्यादा होता है।
बराबर।
जो भी आप कह रहे हो सर cancer के बारे में कि अगर स्ट्रेस बढ़ा तो cancer के चांसेस बढ़ते हैं, is it actually related to baseline cortisol?
Actually उसके बारे में भी स्टडी किया गया है, हार्मोन्स बढ़ते रहते हैं, कॉर्टिसोल नहीं, कॉर्टिसोल के अलावा भी काफ़ी हार्मोन्स है जो अपनी शरीर में बढ़ते हैं, उसको बोलते हैं हिस्टामिन्स।
जी जी।
हिस्टामिन मीनिंग आपको जब भी आपको शायद सामने शेर दिख गया तो आपको क्या वो पसीना आता है, तो कॉर्टिसोल लेवल से नहीं आता है, वो कोई और सिंपैथेटिक रिलीज होता है वहाँ से हार्मोन्स, और उसके वजह से आपको पसीना, डर से पसीना आता है या किसी से आता है। सो ये जो हार्मोन्स है आपको, तो हर टाइम आपको कोई एंजाइटी हुआ या स्ट्रेस हुआ कि मैंने ये नहीं खो, तो ये हार्मोन्स बढ़ते हैं। एंड ये हार्मोन्स जब नहीं बढ़ने चाहिए तब बढ़ते हैं, तो वो कहीं तो डिस्ट्रॉय होने चाहिए ना, तो वो यानी आज आपको स्ट्रेस लेवल जब आएगा तभी आपका कॉर्टिसोल लेवल बढ़ना चाहिए, बट आप अपने को इतना एंशियस और इतना स्ट्रेसफुल बनाते हैं कि ये हार्मोन्स कंटिन्यूसली हाई लेवल पे ही रहते हैं, और ये हाई लेवल पे जब रहते हैं तो कोई ना कोई ऑर्गन तो डिस्ट्रॉय करेंगे, कोई ना और कोई ऑर्गन पे उसका बुरा असर तो होने ही वाला है।
जब जब नहीं होने चाहिए तो बढ़।
तो इसलिए that is one of the reasons, and ये स्टडी किया हुआ है, स्ट्रेस की वजह से ब्रेस्ट cancer होता है, ये काफ़ी लोगों को मालूम है।
जी।
और इसीलिए आप ब्रेस्ट cancer यानी स्तन का cancer जो है, आप अगर देखोगे तो one of the factors is that you will see अपने सिविलाइज कर मीनिंग सिटीज में ब्रेस्ट cancer कॉमन है, गाँवों में ब्रेस्ट cancer बहुत रेयर है। उसका एक फैक्टर स्ट्रेस है, दूसरा फैक्टर है वो आप कभी भी खेतों में जाओ, एक बच्चा लटका हुआ लगता है, ब्रेस्ट मिल्क पीते हुए देखता है, एक एक साल दो दो साल वो पीते रहते हैं। आज तीस साल में हम देख रहे हैं, अगर मैं सौ ब्रेस्ट cancer के ऑपरेशन करता हूँ तो अट्ठानवे जो cancer के पेशेंट है वो सिटी में रहने वाले हैं, ओनली टू परसेंट है। तो है ना लाइफस्टाइल से इंपॉर्टेंट,
पर ब्रेस्ट फीडिंग से cancer कैसे लिंक्ड है?
बिकॉज ब्रेस्ट फीडिंग जो है, मैंने जैसे बोला, ऑर्गन का अगर सही इस्तेमाल होना चाहिए। ब्रेस्ट का आपको क्यों दिया गया है? आपको ब्रेस्ट दिया गया है कि बच्चों को दूध पिलाए, और दूध नहीं पिलाते हो टाइम पे तो वो जो दूध के अंदर के कोई फैक्टर्स है, ये भी एक थियोरी है, प्रूवन कुछ भी नहीं है। ब्रेस्ट cancer का कारण इतने सालों से भी किसी को मालूम नहीं है। जीन है, ये स्ट्रेस है, दूध पिलाना नहीं है, ये है, जिसका मैरिज नहीं हुआ है उसको है। तो one of the factors is कि ब्रेस्ट अगर का मिल्क पिलाते हैं, ज़्यादा टाइम पिलाते हैं, तो chances of breast cancer definitely go down. तो देयरफॉर इट इज़ इंपॉर्टेंट कि ब्रेस्ट के मिल्क में जो फैक्टर है, अगर पिलाया नहीं तो अंदर ही रहता है ना, तो उसमें से कोई फैक्टर्स है जिसकी वजह से ब्रेस्ट cancer हो सकता है।
ओके।
ये प्रूवन है।
दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली हमारी प्लेलिस्ट देख लीजिए, ऐसे ही वीडियोस आपको वहां भी मिलेंगे और डेफिनेटली टीआरएस क्लिप्स हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए।